Hello everyone, welcome back to my channel updates from Pragati में मैं हूं Pragati. आज मैं आपके साथ share करने वाली हूं, जैसा कि आप पिक्चर्स में देख रहे हैं, ये जो kurti मैंने पहनी हुई है ये इसका ओरिजिनल लुक है। kurti में जो आप ऊपर देख रहे हैं इसमें ये पोंचू है, इस पोंचू को हटा के बाकी kurti प्लेन है। तो आज मैं आपको इसी को स्टाइल करके दिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
That's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politics.
First look को create करने के लिए मैंने उसी का पोंचू वाला पार्ट हटा के plain kurti वाला पार्ट को यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने सेम कलर के दुपट्टे और पैंट का यूज़ किया है और ये वैली ब्लैक कलर की और मल्टी कलर के नेक पीस का यूज़ किया है। तो देखिए हमारा ये लुक। सेकंड लुक को create करने के लिए मैंने यहाँ पर ये ब्लू कलर के दुपट्टे और ब्लू कलर की लेगिंग का यूज़ किया है और मैंने यहाँ पर एसेसरीज़ को चेंज कर दिया। नेक पीस में मैंने यहाँ पर मल्टी कलर का नेक पीस यूज़ किया है। इसमें ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन है, इसमें ब्लू कलर की इयरिंग्स हैं, तो इसलिए मैंने इस नेक पीस को यूज़ किया है। इस टाइप के looks को आप नवरात्रि के लिए भी create कर सकते हैं। नवरात्रि में इस टाइप के मल्टी कलर की ज्वेलरी के साथ इस टाइप के looks काफ़ी अच्छे लगते हैं। थर्ड लुक को create करने के लिए मैंने यहाँ पर ये जयपुरी दुपट्टे के साथ प्लाजो को पेयर किया है। वैली को मैंने सेम रखा है, एक वॉच का यूज़ किया है, एक सिंपल कड़ा यूज़ किया है और ज्वेलरी को मैंने यहाँ पर सेम रखा है। एक हाथ में अगर आप मल्टी कलर की बैंगल्स को यूज़ करेंगे तो नवरात्रि के लिए डांडिया लुक आपका बिल्कुल परफेक्ट रेडी होगा। फोर्थ लुक को create करने के लिए मैंने यहाँ पर येलो दुपट्टे के साथ येलो लेगिंग को पेयर किया है और मैंने यहाँ पर पंजाबी जूतियों का यूज़ किया है। मैंने इसमें पायल को भी ऐड किया है, गोल्डन कलर की पायल यूज़ की है और वॉच मेरी सेम है। ये पंजाबी जूतियों को मैंने इसमें इंक्लूड किया है और जो मैंने फर्स्ट लुक में मल्टी कलर की नेक पीस का यूज़ किया था, मल्टी कलर की इयरिंग्स, सेम ज्वेलरी मेरी सेम है। ये kurti मेरी थोड़ी वेस्टर्न लुक में थी, इसको मैंने Indian लुक में कन्वर्ट किया है। तो आइए चलते हैं फिफ्थ लुक की तरफ। फिफ्थ लुक को create करने के लिए मैंने यहाँ पर ये ग्रे कलर के दुपट्टे के साथ ग्रे कलर के प्लाजो को पेयर किया है। वैली को मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया, वाइट रंग की वैली का यूज़ किया है और मैंने यहाँ पर ये ऑक्सीसाइड ज्वेलरी को पेयर किया है। यहाँ पर मैंने ये सिल्वर कलर का मिरर वाला नेक पीस ऐड किया है, उसी के साथ की इयरिंग्स हैं और ये मैंने काफ़ी चौड़ा सा कड़ा यूज़ किया है, उसी के साथ दो बैंगल को पेयर किया है। वॉच भी मैंने यहाँ पर सिल्वर लुक में यूज़ की है। मेरे इस दुपट्टे में सिल्वर कलर का टच है, इसलिए मैंने पूरी एसेसरीज़ को सिल्वर कलर का ही रखा है, तो इससे ये लुक काफ़ी इन्हेंस हुआ है। पर्सनली मुझे ये लुक काफ़ी अच्छा लगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको सबसे अच्छा लुक कौन सा लगा है। नेक्स्ट लुक को मैंने थोड़ा वेस्टर्न स्टाइल में create किया है। यहाँ पर मैंने ये जीन्स का डेनिम जैकेट का यूज़ किया है और ग्रे कलर का प्लाजो और वैली मैंने सेम रखा है, ज्वेलरी मैंने सेम रखा है। तो देखिए हमारा ये थोड़ा इंडो western look ready हो गया है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नेक्स्ट लुक को create करने के लिए मैंने इसको एक वन पीस ड्रेस में कन्वर्ट किया है। इसमें मैंने कोई भी प्लाजो या नीचे लेगिंग का यूज़ नहीं किया है। इसको as a one piece dress के तरीके से स्टाइल किया है। मैंने यहाँ पर एक बेल्ट ऐड किया है सिल्वर कलर का और ये सिल्वर कलर की ऑक्सीडाइज ज्वेलरी है, लॉन्ग नेक पीस है, उसको मैंने इसमें पेयर किया है। नेक्स्ट लुक को create करने के लिए मैंने सिर्फ एक ये श्रग का यूज़ किया है। ये मेरे पास एक श्रग था, उसको इंक्लूड कर दिया है और मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर की बेल्ट का यूज़ किया है। इस बेल्ट को मैंने DIY करके बनाया है। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो देखिए, सिर्फ एक plain kurti से हमने इस पूरे ड्रेस को रेडी कर लिया है। चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को create करने के लिए मैंने यहाँ पर ये सिल्क के दुपट्टे का यूज़ किया है। ये मेरा येलो और रेड टच में एक सिल्क का दुपट्टा था, उसी में मैंने इसको रेड कलर का नीचे प्लाजो और इस दुपट्टे का यूज़ किया है। नेक पीस में मेरा ये एक इस सिल्वर कलर का बेल्ट है, ये कोई नेक पीस नहीं है, इसको मैंने एज अ नेक पीस के तरीके से यूज़ किया है और मैंने मल्टी कलर के इयरिंग्स यूज़ करे हैं। वैली मेरी सेम है ब्लैक कलर की, क्योंकि इस दुपट्टे में ब्लैक कलर का टच है। एक वीडियो को बनाने में काफ़ी हार्डवर्क करना पड़ता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को please like कीजिएगा और share भी कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.